नमस्कार दोस्तों आप देखना शुरू कर चुके हैं आपके अपने चैनल अन्बॉक्सिंग फैक्ट्स को और आज हम आपके लिए लेके आए हैं यूबॉन लाइट अफ वायलेस हेडफोन जिसका मॉडल नंबर है बी टी फाइफ सेवन फाइफ जीरो इसकी बॉक्स क्वालिटी की बात करें तो बॉक्स क्वालिटी काफी एच्छी है और काफी प्रीमियम लूप देता है अब मैं आपको बॉक्स पे दीगई डीटेल्स अपने शब्दों में शेयर कर देता हूँ इसमें आपको मेडियम साउंड पर 25 आवर्स का प्ले टाइम देखने को मिल जाएगा यह बीटी वर्जन 5 के साथ आता है इसकी 10 मीटर की वायलेस रेंज है यह 360 मह की इन बिल्ड बैटरी के साथ आता है विट लाइट इसका बैटरी बेकप 15 आवर्स है और विदाउट लाइट इसका बैटरी बेकप 25 आवर्स है वो भी मीडियम साउंड पर यदि आप इसे फुल साउंड में चलाएंगे तो आपको इसका बैटरी बेकप और कम मिलेगा यह inbuilt mic के साथ आता है इसमें up to 30 hours का top time आपको देखने को मिल जाएगा तो चली आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए हम इसको unbox करते है कि इसके अंदर से क्यों का headphone और कुछ ऐसे सरीज मिलती है जैसे इस headphone की charging cable इस headphone को यूज करने के लिए यूजर मैन्वल एक औक्स केबल और एक यूबॉन का कार्ड और एक छोटा सा यूबॉन का प्रोड़क्ट की लिस्ट वाला कार्ड आपको देखने को मिल जाता है दोस्तो अब बात करते हैं इस headphone की तो ये ये headphone दिखने में काफी अच्छा और रॉयल लगता है चलिए दोस्तो अब बात करते हैं इसके बटन्स की तो इसमें वॉल्यूम अप डाउन प्रीवियस एंड नेक्स्ट पावर ऑन आफ लाइट ऑन आफ के बटन्स आपको देखने को मिल जाते हैं चलिए दोस्तों अब ब यह दो गंटे में फुल चार्ज हो जाता है यदि यूज करते करते यह डिस्चार्ज हो गया तो आप इसे ऑक्स केबल के थुरू भी चला पाएंगे अब बात करते हैं इसके हिंजेज की तो इसके हिंजेज स्टील के बने हुए हैं और यह काफी डियूरेबल है यह काफी दिनों तक आपका साथ देने वाले हैं इसमें आपको बॉडी ब्रेकेज की प्रॉब्लम बहुती रेयर केस में देखने को मिलेगी कुशन की बात करें तो यह एक ओन दे येर हैडफोन है ओन दे येर हैडफोन का मतलब यह केवल आपके कान के कुछ हिस्से को कवर करता है इ यदि आपके रूम में बहुत अधिक आवज आती है तो आपको मेरे हिसाब से ओवर दे येर हैडफोन लेना चाहिए नौइस केंशलेशन के हिसाब से यह इतने अच्छे नहीं है इसके कुशन की क्वालिटी काफी अच्छी है और यह इस हैडफोन को प्रीमियम लुक देत तो इसकी आउक्स केबल की क्वालिटी काफी अच्छी है और इसकी लेंथ लगवग चार फिट है इसकी चार्जिंग केवल की बात करें तो इसकी क्वालिटी ठीक ठीक है और इसकी लेंथ लगवग 10 इंचे एक फिट से भी छोटी है MRP की बात करें तो यह 3999 MRP के साथ आता है और यह online आपको लगबग 1500-1600 रुपए में मिल जाएगा लेकिन मैंने इसे बहुती कम प्राइज में offline market से खरीदा है यदि आप इसे खरीदना चाहते हैं तो मैं description में seller की link drop कर दूँआ आप वहां से इसे online से भी कम प्राइज में खरीद पाएंगे अब बात करते हैं इसे खरीदना चाहिए या नहीं मेरे इसाब से इस प्राइज में यह सबसे premium quality के gaming headphone से अगर आपका बजट 1500 से ज्यादा का नहीं है तो आपको इस प्राइज इस रेंज में backlight वाला gaming headphone नहीं मिल सकता है आपको इसे जरूर खरीदना चाहिए अब बात करते हैं कुछ एसी बातों की जो शायद आपको पसंद ना है इसके box पर made in PRC लिखा हो है मतलब इसका मतलब यह की made in people's Republic of China याने की यह एक चाइनीज प्रोडक्ट है इसकी रिपेरिंग में चार्जिंग जैक स्विचेस बैटरी चेंज करने जैसी नॉर्मन प्रोब्लम सी आप इसको रिपेर करवा पाएंगे यह नॉन रिपेरेबल प्रोडक्ट है किवल कुछ शेर के दुकानदारी आपको इसकी वारेंटी दे पाएंगे क्योंकि यह ओफलाइन मार्केट में बिना वारेंटी के मिलता है चलिए दोस्तों में इसे स्विच आउन करता हूं ताकि आप देख सकें इसमें आरजीबी लाइट्स कैसी जलती है चलिए दोस्तों अब मैं आपको इसकी साउंड क्वालिटी चेक करके बता देता हूं दोस्तों अभी अभी मोनें इसकी मैनुवल पड़ी तो इसकी मैनुवल में लिखा हुए कि with ृङ इसका music playtime 6 गंटे का है और without LED इसका music playtime 15 गंटे का है और box पे 25 गंटे लिखा हुआ है अगर कोई you want का व्यक्ति मेरी वीडियो देख रहा है तो वो मुझे comment में जरूर बताए कि ऐसा अंतर क्यों है अरे कहना क्या चाहते हो चलिए दोस्तों आज के लिए ताई मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो में जदि आपको हमारी unboxing पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों से यह वीडियो शेयर करें और कमेंट में हमें जरूर बताएं कि इस वीडियो में क्या कमी थी ताकि हम अगले वीडियो में पूरी कर सकें